एक इंसान कितना चल सकता है, हाइस्ट रेकॉर्ड बनाया गया है कि 12,002-12 किलोमीटर तक चलने का और वो भी 4,001 किलोमीटर तक चलने के बदा है दोस्तों कि एक मिक नाम के मुर्गी के उसके सीर काड़ देने पर भी वो 18 महने तक जिन्दा रहा था दोस्तों कि ज्यादा तर बिल्ली 30 फिट के उचाई से भी कुदे तो वो जिन्दा बच सकता है दोस्तों कि बिल्गेर्स 30 साल के उमर में करोर पती बनने के सपना को ब्यक्त किया था और असरी की बात यह है कि एक साल बाद ही वो और पती बन चुके थे फैक्स नमर फाइब क्या आपको पता है दोस्तों जिज दिन स्टेबे नौकिन का जन्म हुआ था उसी दिन उसी तारिक के गेलिल्यो गेलिली का मत हुआ था और क्या आपको पता है जिस दिन Esteban Allkin मड़ा था उस दिन हमारे Einstein, Elbert Einstein भी उसी दिन जन में हुए थे तो सुचिए दोस्तो कितना एक ठफाग है और ये कैसा है सुचिए दोस्तो क्या आपको पता है दोस्तो कि एक टॉनल को 17 साल लगा था बनाने में और वो सबसे वर्ल्ड में सबसे बड़ा टॉनल है 57 किलो मेटर लोंग टॉनल है और वो सुईटजर लेंड से इतली जाने के लिए बना था Nomer 5 क्या आपको पता है दोस्तो जिस student का writing बहुत गंदा होता है यानि कि वो genius होता है वो बहुत अपने दिमाग में बहुत fast में सोचता है और उसका writing उसी के कारण उसे rough हो जाता है यानि कि बहुत खड़ा बिगर जाता है और ये एक sign है genius का sign है अगर ये sign आप में भी है तो आप भी समझ आओ genius हो Facts No.11 क्या आपको पता है दोस्तों कि Antarctica का highest temperature कितना हो सकता है वो 14.6 degree Celsius नापा गया था 1974 जन्बरी के मेहने में वो है ये सबसे highest recorded temperature अंटार्टिका में Facts No.13 क्या आपको पता है दोस्तों कि highly intelligent people और normal इंसान में क्या फड़ा के सबसे ज्यादा highly intelligent people जो होता है वो बहुत ज्यादा भुलक करोता है normal minded यानि कि साधारन पुद्धी वाला इंसान ये compare में क्या आपको पता है दोस्तों जब आपके आँख में थोरी शी भी कुछ तिखा चला जाए तो आपको क्या करना चाहिए आपको सबसे पहले आँख को धोकर बारवबुंद सेहद आपको आँख में डालना चाहिए उसक का नाम मार्था स्टीवर्ट नोकिया था और वो बच्चे जो हाथ मिला था तो उसका नाम जेकरी जॉंसन था क्या आपको पताए दोस्तो कि जब पहली बार हवर टेलिस्कोप से स्काई को देखा गया था तो इसकाई एसर लग रहा था जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो क्या आपको पता है दोस्तों कि जब आप इस नमर को सर्च करोगे 24154-3903 अगर ये Google Image पर सर्च करोगे तो आपको बहुत सारा इंसान अपने सीर को फ्रीज में रखे हुए पाओगे आप 14. क्या आपको पता है दोस्तों जब आपके तरफ बिल्ली देख रहा होता है और वो धीरे से अपने पलक को जबकाता है तो इसका मतलब ये वो आपको दिखाना चाहता है कि वो आपसे प्यार करता है और वो अपने प्यार को एक्सप्रेस करना चाहता है आपसे और 15 क्या आपको पता है दोस्तों कि जब आप helium को absolute zero temperature तक कुल करोगे तो वो एक liquid बेंजाएगा और वो liquid gravity के against में काम कर सकता है और वो gravity के against में flow हो सकता है वो liquid 10 यह फैक्स सुनकर आप लोग बहुत ही शौक हो जाओगे क्योंकि यह फैक्सी बहुत अच्छा है यह एक दिन में लगवग लगवग 2-75 million star का burn होता है एक दिन में सोची दोस्तों कितना ज्यादा है नमर 17 क्या आपको पता है दोस्तों कि आप जब यह स्क्रीन पर देख रहे हो यह वर्ड यह टिस्नोरी में सबसे बड़ा वर्ड है यह टीजीज का नाम है यह टीजीज यह जलन सिल होता है हमारे लॉंक्स में pollution ने कारण उसी से होने वाला यह टीजीज का नाम है यह फैक्ट आप सुनकर हैरान हो जाओगे कि हमारे इंटरनेट का ट्राफिक कितना ज्यादा है और उसमें से 51% नोन हुमेन है यानि कि 51% रोबर्ट यूज़ कर रहा है और 49% सिर्फ हुमेन यूज़ कर रहा है सोचिए दोस्तों और फ्यूचर में कैसा होगा अगर अभी ही आपको पता है दोस्तों कि हाइपो-पी-टू-टेरिज्म यह एक ऐसा डीजीज है जिस डीजीज में इंसान को प्यार वाले फिलिंग ही नहीं आता नमोर 22 क्या आपको पता है दोस्तों कि श्वीडन ही एक ऐसा डेशे जहां पे लोग 24 गंटे अपने हेडलाइट को बारे रखते है और 12 मेहने हेडलाइट बढ़ता रहता है यह फैक्ट बहुत ही इंट्रेस्टिंग फैक्ट है दोस्तों क्या आप भी चाहते है कि कोई इंसान अपने मौन में छुपे हुए आपके प्रति सभी बात बोल दे तो यह फैक्ट आपके लिए है यह अगर आप यह चाहते है तो आप मिडनाइट के बाद अपने चेट को करें और जो लोग यह मिडनाइट के बाद चेट करते हैं वो लोग अपने इमोशन को यानि कि अपने मन के अंदर को भावना को नहीं छुपा सकते यह इंपोसीवल हो जाता है चुपाना और वो अपने मन में आये जितने बात वो सब बोल देते हैं चेट में क्या आपको पता है दोस्तों कि एक एसा बल्व है जो बहुत सालों से बल रहा है वो लगबग 113 बर्शों से अभी तक परजेंड में भी अभी तक बल रहा है